Hi everyone, it's me Pooja, so welcome and welcome back to my channel PS Styles में आज की वीडियो में होने वाली है इंदर लोग ठस्टे पट्रे मार्केट की आज की वीडियो में मैं आपको पूरा complete इंदर लोग ठस्टे पट्रे मार्केट कराऊंगी कहां पे आपको क्या क्या चीजे कितने रुपे में मिल जाती है इस वीडियो में आपको पूरे इंदर लोग का ही collection दिखाऊंगी मैट्रो स्टेशन के नीचे का collection छोड़के पूरी मार्केट का आपको कहां पे आपको क्या क्या चीजे मिल जाती है तो सब कुछ location के साथ, price के साथ आपको बताती जाऊंगी क्या चीज आपको कहां पे कितने रुपे की मिल जाती है कहां पे आपको सस्ता और बढ़िया collection मिलता है क्यों से भाईया पे आप trust कर सकते हो जिनके पास आपको even quality का collection मिल जाता है तो आज की वीडियो बहुत ज़्यादा helpful होने वाली है आपके लिए सो वीडियो पसंदा है तो वीडियो को like भी कर देना चैनल सब्सक्राइब कर लेना कोई भी क्योरी हो आप मुझे comment कर सकते हो comment में मैं आपका reply कर दूँगी कुछ भी आपको market से related पूछना हो और भी कुछ भी पूछना हो तो आप comment कर सकते हो ठीक है तो इस market में आपको सबी चीज़े मिल जाती है designer साड़ी, designer लहेंगे बच्चों के कपड़े, बच्चों के footwear collection man's wear collection मतलब कोई ऐसी चीज नहीं है जो यहाँ पे नहीं मिलती घर से related चीज़े, bad sheet, sofa cover हर एक चीज़े आपको यहाँ पे मिल जाती है अरशी collection, ठीक है 350 रुपे भहिया के suit का price होता है और भहिया, Thursday वाले दिन sale लगाते है, पीछे भहिया की shop भी है आप shop में विजिट कर सकते हो अगर आपको shop में से collection पसंद आता है भहिया के पास starting price 300 है, अंदर आपको और अगर आप high range के suit बगरा लेना चाते हो, तो वो भी आपको मिल जाएगी जो मैं आपको ये आगे suit दिखा रही हूँ ये pure quarter material के suit आपको यहाँ पे मिल जाएगी, फिर भहिया कुछ time से यहाँ पे लेकर आने लग गया है बनारसी साड़ी, suit वाले भहिया का ही ये collection है पीछे जितनी भी साड़ी लगी हूई है वो सब आगे वाली है, तो पीछे fold करी हूई लगी हूई है, ताकि आपको अच्छे से पता चल सके कि जो आगे साड़ी लगी हूई है, उनमें आपको किस type की साड़ी मिल जाएगी 650 रुपे fix प्राइस होने वाला है काफी अच्छी बनारशी साड़ी आपको मिल जाती है जो आपको कहीं और 1500 रुपे में मिलती है वो यहाँ पे आपको only 650 रुपीस में मिल जाती है प्राइस fix होने वाला है, प्राइस में कोई bargaining नहीं होगी जो प्राइस भहिया ने बोल दिया, वही प्राइस होता है तो जहाँ पे पैसे कम हो सकते है, rate आप कम करा सकते हो वहाँ मैं आपको बता देती हूँ, कहाँ पे आप rate कम करा सकते हो सेल की चीजे हमेशा आपको fix price में ही मिलती है तो यह जो मैं आपको साड़ी दिखा रही हूँ, आपको 650 रुपे में ही मिलेगी लेकिन quality काफी अच्छी होती है तो color design options में भी आपको कमी नहीं मिलती है बहुत सारे color design options भी आपको यहाँ पे देखने को मिलते है तो काफी बढ़िया साड़ी collection आपको यहाँ पे मिल जाता है तो भाईया के पास हमेशा आपको यह साड़ी collection भी देखने को मिलेगा suit के साथ साथ, लेकिन आपको बनारसी साड़ी ही मिलेगी यहाँ पे जो और material की साड़ी होती है वो भाईया के पास अविलेबल नहीं होती है तो only अगर आपको बनारसी का collection चीए तो यहाँ से purchase कर सकते हूँ और मैंने आपको बता दिया location सबा nursing home पहली गली है सबा nursing home इंदर लोग market का एक पेमस nursing home है वो सबसे पहली गली है यह उससे आगे वाली गली है फिर यहाँ पे भाईया ने लगाए हुए थे कुर्टी pant इनके पास काफी बढ़िया कुर्टी pant आपको यहाँ पे मिल जाती है प्राइस होने वाला है 250 उपे सारे sizes भाईया के पास available होते है इसमें आपको कफ्तान की पैटन भी मिल जाते है तो जो मैंने आपको काफी सारे जो मैं आपको दिखा रही हूँ न वो सारे आपको online sites पे भी मिल जाएगे तो भाईया के पास online sites से related भी कुर्टी यहाँ पे आपको मिल जाती है काफी बढ़िया collection आपको कुर्टी का मिलता है यहाँ पे online आपको काफी costly देखने को मिलते है लेकिन भाईया के पास only 250 रुपे में आप कुछ भी ले सकते हो इसमें आपको कुर्टी मिल जाती है कुर्टी के साथ आपको pant मिल जाती है काफी बढ़िया collection भाईया के पास यहाँ पे होता है तो इस गली में आपको काफी अच्छी चीज़े मिल जाती है अब देखो options बहुत है भाईया के पास और यह वाला तो बिल्कुल agitize same online है मीशो पे, flip card पे, Amazon पे और आप उसका price देख सकते हो और यहाँ पे आपको only 250 रुपे में यह वाला collection मिल जाता है तो भाईया की location हमेशा ही fix है जो मैंने आपको suit दिखाया, उनके सामने आपको भाईया मिल जाएगे और यह भाईया कफ्तान वाला piece मुझे दिखा रहे है तो यह कफ्तान pattern में था तो अगर आपको 250 की range में इस तरह की कुर्टी पैंट चाहिए तो यहाँ पे भाईया की पास से purchase कर सकते हो इनके पास आपको काफी अच्छा collection मिलेगा इससे सस्ता आपको market में कहीं नहीं मिलेगा आप कहीं भी ढून ले ना भाईया के पास आपको 250 रुपीज में जस्ट ओनली यहाँ पे कुर्टी पैंट का collection मिल जाता है तो यहाँ पे भाईया के पास आपको हमेशा इस तरह का collection मिल जाता है तो अगर आप ठरस्टे को आते हो तो आपको यह सब चीज़े मिल जाती है और आज मैं आपको पूरी market ही दिखाने वादी हूँ पूरी market में आपको क्या क्या चीज़े मिल जाती है तो मुझे भाईया का collection काफी अच्छा लगता है और market में सुबह होगे तो ज़्यादा वैस्ट रहेगा गर्मी बहुत ज़्यादा हो चुकी है market सुबह 8 बजे आपको proper तरीके से लगी हुई मिलेगी हाँ कुछ भाईया लोग नहीं लगाते है तो जब तक आप अंदर घूमोगे तब तक भाई market लग जाती है फिर यहाँ पे अंकल जी के पास आपको साड़ी मिल जाएगी यह मैं continue वीडियो शूट कर रही हूँ और continue आपको यह सारा collection मिलेगा आपको कहीं मुढ़ना नहीं है कुछ नहीं करना continue सीधे चलना यह सब चीज़े आपको मिलेगी तो यहाँ पे अंकल जी के पास दो प्राइस होते है साड़े तीन सो साड़े चार सो रुपे दो प्राइस में आपको यहाँ पे साड़ी मिल जाती है काफी बढ़िया साड़ी collection होता है यहाँ पे अंकल जी के पास यह जो मैं आपको दिखा रही हूँ यह 350 रुपीस वाली है तो काफी बढ़िया collection आपको मिल जाता है सारे color options मिल जाते है और अब मैं आ चुकी हूँ अकरम भहिया जी के पास जिनके पास आपको बनार सी साड़ी का सारा collection मिलता है और प्राइस होता है 250 रुपेस तो अगर आप भहिया से online लेना चाहते हो तो online भी भहिया दे देते हैं लेकिन एक तो सारी नहीं है अगर आप जादा सारी लेते हो तो भहिया आपको online दे देगे अकरम भहिया जी का मैंने contact number mention कर दिया अगर आपको जादा सारी मंगानी है घर बैटे तो आप मंगा सकते हो 250 रुपेस fix price है सभी में आपको blouse मिलेगा A1 quality की सारी की packaging होती है सारी भी अंदर से आपको A1 quality की ही मिलती है तो अगर आप यहाँ पर आना चाते हो तो गली में आपको बता चुकी हूँ सवनर्सिंग ओम से आगे वाली गली में आपको ये वाला collection मिल जाएगा भया के पास आपको सूती खादी सारी भी मिल जाती है उसका price भी सेम ही होने वाला है 250 रुपे तो बहुत सस्ते rate में पूरे इंदर लोग में सबसे जादा सस्ते rate भया के है इस rate में आपको कहीं भी सारी नहीं मिलेगी जिस rate में आपको भया यहां पर देते हैं तो काफी बढ़िया collection यहां पर भया के पास होता है पीछे जो सारीया लगी हुई है वो भी आपको सेम प्राइस में ही मिल जाती है 250 रुपीस में कभी-कभी भया के पास high range की सारी आती है तो वो अलगी होती है तो यह अदीब collection का board लगा हुआ है नीचे भया अक्रम भया जी आपको मिल जाएगी अब मैं अदीब collection के बाहर का collection भी आपको दिखा देती हूँ तो भया के पास न 250 रुपे में आपको काफी सारे options मिल जाते हैं इतने सारे color, design, option, variety की कोई कमी नहीं होती है तो अब यह अदीब collection के बाहर मुहमद कामिल भया जी यहाँ पर suit collection लगाते है इन भया का भी contact number mention कर दिया अगर आप घर बैठे मंगाना चाहते हो एक दो suit के लिए भया को disturb मत करना है अगर आपको ज़्यादा suit चाहिए screenshot low भया जो मैं suit दिखा रही हूँ screenshot लो और भया को send कर दो तो यह जो मैं आपको suit दिखा रही हूँ orange color का था बहुत pretty suit था price था इसका just only 650 रूपे तो यह V-neck का suit आप देख सकते हो अगर आपको ज़्यादा ताम जाम पसंद नहीं है तो आपको नैट पे mirror वर का design मिलेगा पूरा plain suit मिल जाएगा तो भया के पास आपको हर variety के suit मिल जाते है यह organja में है इसमें आपको गोटा पट्टी वाला design मिल जाता है गोटा पट्टी वाला आपको डुपट्टा मिल जाता है 650 रूपे fix price होने वाला है भया का चाहे आप online मंगा हो या आप भया की shop पे विजिट करके लो online अगर आप मंगाते हो तो जो delivery charge होगा वो आपका होगा suit से अलग ठीक है तो काफी बढ़ी है collection भया के पास आएवन quality के suit 650 रूपेस में आपको मिल जाते हैं जो suit आपको 1500 रूपे के मिलते हैं भया के पास यहां पे 650 पे मिल जाते हैं आज में जल्दी गहीती इसले भया खा लीते हैं अदर्वाइस भया के पास जाकने तक की जगे नहीं होती है इतना ज़्यादा crowd होता है और मेरी कुछ subscriber भया से suit भी लेके गई है तो suit की quality बहुत amazing होती है मतलब A1 quality जिसे कहते है वो होती है और जो पीछे suit है वो भया ने अठारो सो रुपे का बताया तो वो different था suit वो काफी heavy party wear था तो यह दीब collection की shop में आपको कुछ legitimate dresses भी मिल जाती है जिनकी price range start हो जाती है तीन हजार रुपे से तीन हजार रुपे से start हो जाती है अगर आपको dresses वगेरा चीए shop के अंदर विजिट करके आप ले लेना side maker यहाँ पर suit लगाते है यह जो मैं आपको भया के suit दिखा रही हूँ इन भया की location भी fix है यह भया हमेशा आपको यहीं पर मिलेगी इनके पास भी काफी अच्छा suit collection मिल जाता है इस market में जो आपका budget है उसी के according आपको collection मिल जाता है इन भया के suit जो मैं आपको दिखा रही हूँ 550 रुपीस के होने वाले है यह black color का suit मुझे बहुत pretty मतलब इस पे जो ना गोते है वो लगे हुए थे थ्रेट बर की वो बहुत जादा pretty थी तो 550 रुपे में आपको ये वाले suit collection यहाँ पे भया के पास मिल जाएगा देखो मैंने आपको 650 वाले दिखाया 300 वाले 550 वाले तो हर range का जो आपका budget हो उसी के according आपको यहाँ पे suit मिल जाते है तो A1 quality का collection होता है 550 वाले देखो quality में different होगे क्योंकि price में different है तो 550 वाले 650 जैसा नहीं हो सकता 650 वाले 550 जैसा नहीं हो सकता यहाँ पे एक येरिंग वाले भया करे थे जो 30 रुपीज और 50 रुपीज के येरिंग सेल कर रहे थे काफी सुन्दर सुन्दर येरिंग यहाँ पे भया ने लगाए हुए थे अम मैं आचुकिए जनरत कलेक्शन जनरत कलेक्शन में आपको मिल जाती है बनारसी साडिया तो आपको अगर designer बनारसी साडिया चाहिए तो आप जनरत कलेक्शन आ सकते हो काफी बढ़िया कलेक्शन आपको यहाँ पे साडियों का देखने को मिलेगा एक से एक यहाँ पे आपको मतलब ओल जितने भी colors होते हैं वो सब आपको यहाँ पे साडिय में मिल जाते हैं और यह भया का address है भया कि यहीं पर shop है जो 7 days open होती है और यहाँ पे भया Thursday वाले दिन पटरी लगाते हैं और यह जो साडियों आपको जितनी भी बनार सी साडियां दिखा रही हूँ इनका price होने वाला है 1000 रुपे 1000 रुपे इनका fixed price होता है 1000 रुपीस यह fixed price है भया का लेकिन साडि की quality आपको वो वाली मिलेगी जो आपको कहीं ओर 2-3,000 रुपे में साडि मिलेगी उस quality की साडि आपको यहाँ पे 1000 रुपे में मिल जाती है color options बहुत सुंदर सुंदर आपको मिलेगी अगर आप newly bride हो या आपकी शादी होने वाली है या आप किसी को gift करना चाते हो इस तरह का collection तो मतलब बहुत बढ़िया जबरदस्ट collection है यह और range भी काफी अच्छी है 1000 रुपे 1000 रुपे एक fix price है भया का अब आप इसमें से कोई भी साडि चूस कर लो price सेमी रहेगा तो आप quality देखो साडि की साडि की quality देखने से ही पता चल जाती है तो यह जितनी भी साडि मैं आपको दिखा रही है यह जननत collection पे हमेशा आपको मिलती है और पीछे भाईया की shop भी है आप shop में भी विजिट कर सकते हो shop में आपको और ज़्यादा collection देखने को मिलेगा और अगर आपको high range की साडि चाहिए तो वो भी आपको जननत collection मिल जाएगी अब मैं यहाँ पे आ चुकी हूँ अर्बाज भाईया के पास जो merit से आते है especially Thursday वाले दिन के लिए तो इनके पास आपको only suit suit collection मिलेगा यहाँ पे और यह जननत collection से थोड़ा सा आगे आपको मिल जाते है अर्बाज भाईया के पास जो मैं आपको यह suit दिखा रही हूँ यह होने वाले है 4500 रुपे के 450 रुपे में आपको यह वाले suit मिल जाएगे तो भाईया आप दो variety लेके आने लग गए है एक 450 वाली एक 750 वाली पहले मैं आपको 450 वाली दिखा देती हूँ 450 रुपीस में आपको बहुत सुंदर यहाँ पे suit मिल जाते है देखो मार्कीट में आपको साड़े 300, साड़े 400, साड़े 500, साड़े 600, साड़े 700 इस range के मैं बहुत ही affordable range वाला ही collection दिखाती हूँ अगर आप वीडियो के थुरू किसी भी भहिया के पास जाते हो तो प्लीस उनको बताया करो कि हम वीडियो के थुरू आया है उनको भी काफी अच्छा लगता है कि हमारी वीडियो अगर बनाई जाती है तो customer हमारे पास आता है ठीक है तो आप प्लीस उन्हें एक बार बता दिया करो वीडियो के दुरू आया ठीक है तो काफी बड़िया collection अरबाज भाईया के पास मिल जाता है चनत collection से आगे आपको dispensary मिल जाती है पीछे dispensary है dispensary के आगे आपको भाईया यहाँ पे मिल जाते हैं अरबाज भाइया मेरेट से आते हैं सूट के लिए स्पेशली तो चलिए अब यहां से चलते हैं गली नंबर 6 की तरफ यही वाली गली चली जाएगी गली नंबर 6 पे जिसमें आपको कोने पे एक अंकल जी मिल जाएगे जिनके पास आपको साड़ी कलेक्शन मिलेगा ठीक है आपको इस तरह की पार्टी वियर साड़ी देखने को मिल जाती है इनके साथ में यहां पर टीशट लगाते हैं जिनके पास आपको स्मॉल से लेकर ट्रिपल एक्सल साइज मिल जाते हैं प्राइस होता है ओनली धाई सो रुपे तो यह बहार से लेकर अंदर तक यहां पर आ ज्यादा बैस रहेगा आपको फ्राउड नहीं मिलेगा धूप ज्यादा धूप होने से ज्यादा गर्मी होने से पहले आप शॉपिंग कर चुके होगे तो यह देखो फिक्स प्राइस वाला कलेक्शन है 250 रुपीज का कलेक्शन है कभी भी भाहिया के पास आओ ठस्टे वा होता है अधर शॉप पर मार्केट में क्या होता है जैसे हम बड़ा साइज मांगते हैं प्राइस भी जादा हो जाता है लेकिन यहां ऐसा कुछ नहीं है आप जितना मर्जी बड़ा साइज ले लो आपको फिक्स प्राइस में ही मिलने वाला है तो क्वालेटी काफी अच्छ ज्यादा चोरी भी यहां पर होती है उपर जो टीशट लगी हुए उनका भी सेमी प्राइस है 250 रुपीस और नीचे जो जितनी भी मैंने आपको दिखाईए यह इसमें आपको कुछ जूडियों के पीसेस भी मिल जाते हैं मैक्स वगेरा के भी तो काफी बड़िया कलेक्श साल तक के बचों का इजली इसक में कलेक्शन मिल जाता है क्वालेटी आप देखी सकते हो अकॉर्डिंग टू प्राइस बहुत अच्छी क्वालेटी आपको मिल जाती है इन्हीं कपड़ों को बंसिक्स्टी रुपीस वालों को अगर शॉप वगेरा में अच्छी पैकेजि बहुत वीजनेबल है तो काफी बढ़िया कलेक्शन आपको भईया के पास यहां पर देखने को मिल जाता है तो अगर देखिए मार्केट में आपको सब कुछ मिलेगा यहां पर बच्चों से लेकर बड़ों तक का हर एक चीज मिलेगी और इस गली में गली नमबर 6 में आप आपको काफी अच्छा कलेक्शन देखने को मिल जाता है तो यह देखिए बच्चों का आपको छोटे बच्चे हो आपके बड़े बच्चे हो आपको सब तरह की चीजे आपको इस मार्केट में मिल जाती है प्राइस देखो फिक्स होने वाला है जैसा मैंने आपको बता आप रेट कम करा सकते हैं और भहिया कर भी देगे लेकिन यहाँ पे नहीं ऊपर जो कलेक्शन लगा हुआ है वो 200, 300, 300, 300 इस रेंच का है नेचे जो कलेक्शन था वो सब सेम प्राइस का था अब इनके सामने यह दूसरे भहिया का कलेक्शन दिखा रही हो इसका प्राइस प आप भईया के पास देखिए जो मैंने आपको पहले कलेक्शन दिखाया उससे बिल्कुल डिफरेंट चीजे में आपको मिल रही है यहाँ पर प्राइस है इनका भी 160 रुपीज, 170 रुपे में आपको यह वाला कलेक्शन मिल जाएगा देखो मैंने बेबी गल्स, बेबी कलेक्शन यहाँ से पर्चेस कर सकते हो, बहुत ही रीजनेबर प्राइस में आपको मिल जाता है, यह यलो कलर की बेबी गल्स की फ्रॉक बहुत ज्यादा क्यूट थी, तो कितनी सुन्दर आपको इस तरह की फ्रॉक मिल जाएगी, इसका प्राइस भी सेम होने वाला है, इसक कि कोई भी क्योरी हो, तो आप मुझे कॉमेंट कर सकते हो, कॉमेंट पर मैं आपका रिप्लाइ कर दूँगी, और मार्किट का मार्किट की टाइमिंग बगएरा मैं आपको सब कुछ बता चुकी हूँ, सुबह 8 बजे मार्किट लग जाती है, अब गर्मी जादा हो चुकी ह तो मार्किट थोड़ा जल्दी बंद होने लग जाती है, दो से तीन बजे तक मार्किट लगती है, और आठ बजे प्रॉपर तरीके से मार्किट लग जाती है, यह 4 पीसिस का सेट भी आपको सेम ही प्राइस में मिल रहा था, इसमें आपको 4 पीसिस का सेट मिल रहा था, ठी चीज़ है आपने किसी शोरूम में देखी हो या किसी वैसी शॉप पे देखी हो और वो सेम पीसेस आपको यहां बहिया के पास मिल जाता है 90 परसेंट तो मिल ही जाता है तो 300 रुपीस प्राइस है और बहिया के पास आप क्राउट देख सकते हो और अभी गली में इतना आउड हो जाता है यहां पर 300 रुपीस प्राइस है कापी सुन्दर आपको बेवी गल्स के पास आता रहता है लेकिन जादा कलेक्शन भाइया के पास यहां पर बेवी गल्स का ही आता है अब यह वाली आप देखो आपको छोटे-छोटे साइस से लेकर बड़े साइस तक लेकिन हमारे घर में कोई चोटी बेबी घर नहीं है डाट सवाई मैं कुछ भी पर्चिस नहीं कर पाती हूं भाया से तो आपको इस तरह का कलेक्शन यह वाली न हील में है और यह बड़े साइजिस है तो यह आपको मिल जाएगी यहां पर 300 रुपीस 300 रुपे में काफी बड 250 रुपीस में मिल रही थी तो यह बेबी बॉयस की बडिया और 250 रुपीस में यहां पर मिल रही थी आप जो मैं आपको कलेक्शन दिखा रही हूं यह बैली में भाया के पास ना तीन-चर कलर ओपशन सा जाते हैं भी बड़े के पास एक ही बचा हुआ ता वह यह कैरते से आउट हो गया यह जो मैं आपको कलेक्शन दिखा रही है 200 डूपीस का है 200 रुपे मैं आपको यह वाली बैली मिल जाएगी यहां पर सैंडल तो इसमें से आप कोई भी ले लो भाया अलग-अलग लगाते हैं 200-300 तो भाया की पास रेंज अलग-अलग आती रहते हैं कभी-कभ वाली रेंज भी आ जाती है 300-400 इस तरह की यहील वाली बैली काफी ज्यादा पीटी लग रही थी भाया की पास क्या होता है ना जो बड़ी टीनेजर्स की होती है ना उनके ही छोटे पीसिस आते हैं और ऐसा काफी कम देखने को मिलता है हमें ठीक है तो इनके साइड में को आते हैं अब महिन अरेश आका डिजायनर फुटव desta क्रणे को इक दम ब्रैंडबबाशन नामी नरेश ब्रैंडब फुट वयर के नामसे यहां पे रहे के पास आपको एक से कार्टिकल मिलेग पर मिलती है उसका प्राइस भी है 250 रुपीज अगर आपको हील में चाहिए ब्लॉक हील चाहिए ओल टाइपस हील भाईया की पास प्लाट सब तरह का कलेक्शन इसमें मिक्स होता है प्राइस है 250 रुपे काफी बढ़ीया कलेक्शन भाईया की पास हमेशा ही यहां पर होता है एक से एक चीजे भाईया की पास यहां पर होती है भाईया की पास सुबह साथ बजे भी अगर आप आ जाते हो ना मतलब भाईया की शॉप भी नहीं लग पाती है और भाईया की पास क्राउट खड़ा हुआ होता है कलेक्शन पर्चेस करने के लिए इतना बढ़ीया और ऑफिस वियर के लिए बहुत अच्छी थी बहुत अच्छी 250 रुपीस प्राइस था इसका भी अब एक और बैली मिली मुझे यह तो मुझे और भी जादा सुन्दर लगी थी क्योंकि इसमें आगे चैन वाला डिजाइन था यह गोल्डन कलर की तो बिल्कुल पार्टी और अगर आपको कमफेट वाली चाहिए वो भी आपको मिल जाएगी यहां पर ओल्टाप्स कलेक्शन बहिया के पास अभिलेबल होता है अब आप इस तरह की हील भी देख सकते हो तो इस हील को क्या कहते है मुझे इसका नाम नहीं पता किसी को पता हो तो कॉमेंट करके ताइम यहां पर कुछ और मिलेगा तो यह प्लाजो लेकिन काफी बढ़िया बढ़िया थे यह यलो वाले प्लाजो का घेर इतना बढ़िया था सो रुपे प्राइस था सो रुपे में आपको यह वाले प्लाजो मिल रहे थे इसमें चिकन कारी वाले प्लाजो भी थे जो द तो आपको 100-100 रुपे में प्लाजो वगेरा मिल जाएगी और कभी-कभी भाईया कुछ ड्रैसेस वगेरा कुर्ती वगेरा लगाते रहते हैं मैंने आपको बताया जैसे हर्ट हस्ते को भाईया के पास क्या मिल जाया देखने को वो मार्केट में जाने के बाद ही पता चलता है यह सारा कलेक्शन आपको गली नमबर 6 में मिल जाता है तो अगर आपको गली नमबर 6 नहीं मिल पारी आप किसी से भी पूछ ले ना कोई भी आपको बता देगा गली नमबर 6 कहां पर है तो काफी इजली आपको यहाँ पे कलेक्शन देखने को मिल जाता है आपको कहीं डू या आपको 450 रुपे की मिलेगी 450 रुपीज में आपको ये वाला साड़ी कलेक्शन मिलेगा भाईया की पास स्टार्टिंग रेंज है साड़े 400 रुपे से और रेंज आएगी 3000, 4000, 5000 तक ठीक है तो जो भी रेंज की आपको साड़ी चाहिए भाईया को बता देना हो जाएगी काफी बढ़िया कलेक्शन आपको 450 की साड़ी में देखने को मिलेगा यहां पर यहां ने मुझे एक मिनट में इतनी वराइटी दिखा दी वैसे तो नीचे आगे जितनी भी साड़िया लगी हुई है सब ही 450 रुपीस की है लेकिन भाईया मुझे कुछ अच्छ दिन ठीक है तो आप 7 डेस में से किसी भी डे भाईया के पास आ सकते हो काफी बढ़िया कलेक्शन आपको देखने को मिलेगा पहले आप साड़ी पसंद कर लो उसके बाद खोल के चेक करा लेना उसके बाद पर्चिस करना हमेशा मैं आपको कहती हूँ कोई भी समान आपको पैकिट बन नहीं खरीदना है पहले इसको अच्छे से खोल के चेक कर लेना उसके बाद ही खरीदना है और ये रैड गाजरी में काफी सारे भाईया ने कलर दिखा दिये डार्क रैड डार्क महरून ठीक है कलेक्शन बहुत बढ़िया होता है अब यह देखो ये जितनी लगी हुई है उन सबका अलग-अलग रेट है नीचे वाली का प्राइस साड़े 400 है पीछे वाली का सबका प्राइस डिफरेंट है तो सबका प्राइस बताना पॉसिबल नहीं है क्योंकि सबका प्राइस डिफरेंट था हा मैं आपको बता चुकि हूँ साड़े 400 से स्टार् जाएगी अब यह कुछ बनारसी के options देख लो 750 रुपीस प्राइस है बनारसी के 750 रुपे में आपको बनारसी वाली साड़ी मिल रही है यहाँ पर लेकिन quality काफी अच्छी है इसलिए price भी थोड़े आपको high लगेगे लेकिन according to quality काफी सही rate भहिया ने यहाँ पर बताए 750 रु बनारसी सिल्क में भी थी all types बनारसी में जो pattern होते है वो सभी types की थी यहाँ पर यह जितनी भी साड़िया लगे हुए है इन सब का price है 750 रुपे ठीके तो काफी बढ़ी है साड़ी collection भहिया के पास पूरे shop के अंदर भहिया के पास साड़ी ही साड़ी भरी हुई मिलेगी अले अच्छे से देख लेना उसके बाद ही खरीदना 150 रुपे में आपको एक कुर्ति मिलेगी 300 रुपे में आपको दो कुर्ति मिल जाएगी लेकिन कुर्ती की quality काफी अच्छी होती है वह यह के पास बहुत प्राउड होता है क्यूंकि quality काफी अच्छी होती है sizes आपको सा यहां पर देखने को मिलता है तो प्राइस फिक्स होने वाला है 150 रुपई की एक कुर्ती 300 रुपई में आपको दो कुर्ती मिलेगी और साइजिस सारे मिल जाएगे और भहिया ने पहली बोर्ड लगाया हुआ है बदला नहीं जाएगा तो प्लीस उसको वहीं पर अच्छे से चेक करके परचिस करना भहिया से बदलने मत आना बिल्कुल भी क्योंकि देखो आज जो भहिया बदल देते हैं उनसे आप बात करके जाओ तो बदल देते हैं लेकिन जब भहिया ने पहले ही बोर्ड लगाया हुआ है कि बदला नहीं जाएगा तो इसका मतलब यह है कि सिंगल Watch से लेकर डबल बैड की बैड शीत मिल जाती है सिंगल ली बैड डिषीत आपको हैं यहां पर देखने को मिलती हैं तो आपको फोरड़ में आपको कॉर कॉटन मेटेरियल की बैड Snay लगाते हैं उनसे जगे मिलेगें लेकिन कॉटन की बेड शीट वाले कुछिए भहिया आपको देखने को मिलेगे तो गली नंबर 6 के बाहर भहिया लगाते हैं भहिया बहुत अच्छे हैं कलेक्शन भी इनके पास आपको बहुत अच्छा मिलेगा मतलब एक बैटशिट में आपको 100 डेजाइन देखने को मिल जाते हैं यहां पर यहीं से मैं थोड़ा सा आपको यह वाला पर्दों का कलेक्शन मिल रहा था और गंजा वाले पर्दे थे और काफी सही कलेक्शन भहिया के पास था और भहिया लोगों पर भी इसलिए भीड़नी है क्योंकि मौर्निंग में जाने का यही फायदा हो जाता है क्या आपको क्राउट नहीं मिलता देखन और यहाँ पर बहुत जल्दी अच्छा कलेक्शन सेल आउट हो जाता है क्योंकि भहिया लोगों से पहले यहाँ पर क्राउड आ जाता है समान खरीदने तो 100-100 रुपे में पर्दे मिल रहे थे काफी अच्छी क्वालिटी में मिल रहे थे और यहाँ पर देखो आपको सभी की टैप्स की पर्दे मिल जाते हैं नेक्स टैम भहिया 100 रुपे वाले यह ऐसा फिक्स नहीं है भहिया 200-300 रुपे वाले कोई भी लेकर आ सकते हैं मार्किट में जाने के बाद ही पता चलता है कि भहिया आज क्या लेकर आए हुए लेकिन मुझे काफी सही लगे 100 रुपीस म पर्दे का कलेक्शन मिल रहा था यहां पर इस मार्किट में आपको सबी रेंच के पर्दे मिल जाते हैं अगर आपका बजट 1000 रुपे भी है 1000 रुपे का एक पर्दा भी आगर आप लेना चाहते हो तो बहूत को यहां पर पर मिल हैं इसी तरीके से आपको भी चैक करनी हैं उसके वाद ही खृती ही रहती है यह वाली बैटそうですね के लिए बहुत ज्यादा प्रिटी लग रही थी ड्यायचर में नंटिल्टा दיू निजन भी वोगा साटन ले लो और अब लुकों और लोगो receptor अंब किशेशत भी पर वह nuts बिल्कुल भी अभी भाईया लोगों नहीं जस्ट कलेक्शन यहां पर लगाया है और मैं पहुंच गई थी मार्केट में तो देखो बिल्कुल भी किराउड नहीं अदर्वाइस इस मार्केट में गर्मी हो सर्दी हो कुछ भी हो भीड इतनी होती है कि मतलब आप अंदाजा भ बहुत अच्छी of the Lil that экспер겠네요 के परदेए थे हावई इकॉलीटी में दोसो रुपे प्राइज तो बोहुत अच्छीटू इतनी होई मिलें पर वह एवक यहां लगी ओंग के प्रदे में लिखे साटन हैं कि विण आपको साइनी नich उलिंटी में बहुत अच्छा था था तो बह तो भी तीन-चार कलर ओप्शन्स आई हुए थे काफी यूनिक से लग रहे थे काफी अच्छी वाइब दे रहे थे तो काफी बढ़िया कलेक्शन यहां पर लगा मुझे भाईया का पास और यह हमेशा भीया वैसे लेकर ही आते हैं लेकिन ऐसा हो सकता है कभी भाईया का कलेक कर दो अधर यहां पर सो रुपे कहीं भी लोग आप मतलब सदर बजार में ले लो इंदर लोक मार्कीट में ले लो 9 फूटके होते हैं कलर ऑप्शन इसमें काफी सारे मिलेगी डेकोरेशन वगेरा के लिए काफी अच्छे होते हैं और सो रुपे इनका प्राइस होता है हमे साइड में अंकल ने फेक दिया वहाँ पर तो एकदम फ्रेश क्वालिटी के आपको मिलते हैं और यह वाला जो परदा मैं आपको दिखा रही हूं यह शाइनी मेटेरियल था इसमें जो शीमर होती है चमकीली टाइब की वह थी यहाँ पर यह सारा कलेक्शन एक ही भहिया की प आपको साइट मिल रहा है यहाँ पर और यह वाले काफी कोस्त्री मिलते हैं और बहुत अच्छे होते हैं यह कंपर्ट वाले होते हैं इनकी क्वालिटी काफी अच्छी होती हैं आपको बहुत सारी होती है यहाँ पर आपको भर भर के कलर डिजाइन मिलेगे यहाँ पर और आपको plane में चाहिए, वो भी आपको भाया के पास मिल जाते हैं, वो भी मैं आपको भी दिखाती हूँ पहले आप print वाले देख लो, आपको किस तरह के print मिलेगे, price भाया से कम मत कराना, fix price है भाया का पहले ही उन्होंने बहुत सस्ते rate करे हुए, 600 रुपे में cutting करके आपको देदेगे, यहाँ पे color options variety बहुत सारी मिलेगी आपको, पीछे भाया के पास इतने boxes आए हुए थे, सभी में पैसे भाया सारे color options ना बहार लगा के रखते हैं, तो यह white वाला मुझे off white था, बहुत pretty लग रहा था पीछे भी जितने भी लगे हुए, वो सब इनी के हैं, box में pack करे हुए तो काफी बड़िया collection आपको मिल जाता है, यहाँ पे एक अंकल जी ने न तकिये के cover लगाए हुए थे, जिनका price था 100 रुपे के 4, 100 रुपे में आपको 4 तकिये के cover मिल रहे थे ऐसे तो 100 रुपे के 4 कहीं भी मिल जाते हैं, लेकिन इन तकिये cover में एक खास बात, इन में chain लगी हुई थी chain वाले नहीं मिलते, chain वाले 100 रुपे के 2 ही मिलते हैं, तो यह 100 रुपे के 4 काफी सही थे काफी सही लगे मुझे 100 रुपे में 50 रुपे दोगे न, तो भी भईया नहीं लेगे 60 रुपे अगर प्राइस है तो 60 रुपे ही लेंगे वो तो काफी सही लेकिन बिल्कुल fresh material की आपको यहाँ पे pant मिल रही थी, 60 रुपे का आपका कपड़ा भी नहीं आएगा, और यहाँ पे आपको सिली सिलाई एकदम best pant मिल रही थी है, आपे crowd आप देख सकते हो, चारो तरप से कितना crowd हो रहा है, तो काफी सही collection यहाँ पे भीया के पास मिल रहा था आप देखते हैं, नेक्स टांग भीया यह सेल लेकर आते है या नहीं लेकर आते हैं, दो तिन रुपीस में यह वाला collection था, यहाँ पे मुझे काफी सही लगा यह collection और दो तिन बार से भीया लेकर आ रहे हैं, लेकिन एक बार ना pant को अच्छे से देख लेना यहाँ पे भीया कुछ suit collection भी लेकर आते हैं हमेशा, और price range तो अलग-अलग होती है यहाँ पे, तो कुछ आपको suit collection का भी यहाँ पे collection मिल जाता है, ठीक है तो price 9 भीया के fix होते हैं, कुछ भी low आप यहाँ पे fix price में आपको collection यहाँ पे मिलता है तो चलिए और आगे चलते हैं, आगे का collection देख लेते हैं please market में जब भी आना, अपनी phone पर्स का खासकर ध्यान रखके market में आना, बहुत चोरी होती है, आपको पता नहीं चल पाता है तो अपने phone पर्स का आपको बहुत ध्यान रखना है, ऐसा ना हो आप shopping में busy होके अपना phone पर्स चोरी करा लो, मैं हमेशा यह बात वीडियो में इसलिए बोलती रहती हूं, क्योंकि market में बहुत लेडिस के पर्स चोरी होते हैं, phone चोरी होते हैं, और अच्छा नहीं लगता है आप बजार आयो, आपका 10,000, 15,000 का phone चोरी हो गया है, तो काफे दुख होता है तो प्लीज अपना ध्यान रखना, ठीक है, अब यहाँ पर भाईया के पास फैब्रिक मिलेगा आपको 40 रुपे मीटर के हिसाब से इन भाईया के पास बहुत अच्छी चीजे आती रहती हैं, हर ठस्टे को कभी भाईया लहेंगे ले आते हैं, साड़ी ले आते हैं, और डेजाइनर डैसेस ले आते हैं, गाउन ले आते हैं, मतलब कुछ भी ले आते हैं, भाईया कब क्या आ जाए हैं, आपके कुछ पता तो होता नहीं है तो ये 40 रुपे मीटर के हिसाब से फैब्रिक भीया सेल कर रहे थे तो आज भीया सारा फैब्रिक ही लेकर आया हुए लेकिन फैब्रिक बहुत अच्छा था तो जिनका बुटिक वगेरा हो सिलाई वगेरा आती हो उनको ये चीजे ज़ादा समझाती है फैब्रिक की चीजे ठीक है और जिनको इन चीजों से कोई वो नहीं है उनको तो इन चीजों से कोई मतलब भी नहीं है कि इनका क्या बनेगा क्या नहीं बनेगा हाँ जिनका इस तरह का काम होता है बुटिक वगेरा का उन्हें बहुत नॉलिज होती है तो ये बहुत अच्छे फाबरिक होते हैं तो काफी सही रेंड में भाया सेल कर रहे थे 40 रुपीज मीटर के हिसाब से यहां पे तो इनके पास आपको बहुत अच्छा कलेक्शन देखने को मिल जाता है तो चलिए और आगे चलते हैं आगे का कलेक्शन देख लेते हैं और मार्कीट में क्या क्या आया हुआ है मार्कीट में जब भी आना, मौर्निंग में आ जाना और यहां पे आने के लिए आपको निरस्ट मैट्रो स्टेशन भी मिल जाएगा बस स्टैंड भी मिल जाएगा Metro Station gate number 5 से exit करोगे market में entry होगी आपकी ठीक है और बस stand main market के बिलकुल बहार ही है बस आपको चोड़ेगी और वहीं से आप market के अंदर entry कर सकते हो ठीक है बहुत असान रस्ता है यहाँ पर आने के लिए तो चलिए और आगे चलते हैं आगे का collection देख लेते हैं और यह आप crowd देख सकते हो यहाँ पे बहुत crowd हो रखा है बिल्कुल भी जाकने की जगर नहीं हो रखी फिर भी चलिए जाक लेते हैं यहाँ पे क्या मिल रहा है तो यहाँ पे एक cut pieces मिल रहे थे और यह भाया 40 रुपीस पता रहे हैं क्योंकि बहुत सुंदर आप इनका ना यह बहुत जगे काम आते हैं इस तरह के pieces अब यह mirror work वाला देखो कितना pretty लग रहा है तो यह boutique वगेरा वालों को designing वालों को पता होता है का आप इस तरह की चीज़े यूस की जाती है तो उन सब के लिए market बहुत ज़्यादा बैस इस market में आपको सभी टैप का fabric मिल जाता है जो fabric आपको कहीं नहीं मिल रहा हो आपको इस market में मिल जाता है वो भी rate ना आधे से आधे rate में आपको यहां पे चीजे मिल जाती है यहां पर दध-20 20 रुपर में इतना बड़ीया फैबरीक कलेक्शन मिलता है जो आप शौप अग का कलेक्शन देखते हैं और मार्केट में क्या क्या आया हुआ है यहां पर तो काफी बढ़ीया कलेक्शन आपको इंदर लोग ठेस्टे पट्री मार्केट में मिल जाता है कोई भी क्योरी हो मुझे कॉमेंट कर लेना कॉमें में मैं आपका रिपलाएं कर दूंगी अब यहां एक भीया ने तकिये के कवर लगाए हुए थे प्राइस सुनकर मैं काफी शॉप दूई दस रुपए प्राइस था ओनली टैन रुपीस में आपको यह वाला कलेक्शन यहां पर मिल रहा था तद दस रुपए में एक पीस आप दस रुपए का ले सकते हो यहां पर तो इसमे माय नाय कुछ फिक्स नहीं होता तो अगर आ जाएगा तो काफी बढ़िया रहेगा क्योंकि काफी सस्ते रेट में आपको चीजे मिल जाती है यहां पर अब देखिए काफी सारे तकिये कवर तो इसमें इतनी अच्छी बैस्ट क्वालेटी के थे ओनली दस रुपे में तो यह सारा कलेक्शन आज की वीडियो का था इन भाया के पास इस तरह का कलेक्शन आता रहता है यह भाया ना बैट शीट और तकिये के कवर ही लेकर आते है जादा तर तो अब मैं आपको ना जो तकिये वाले कवर वाले भाया है उनके पास आपको बैट शीट भी मिल जाती है 500 रुपे प्राइस है, 200 रुपे में आपको Double Bad की Glaze Cotton Fabric की Bad Shit यहाँ पे मिल जाती है, यह सारा कलेक्शन आपको मिलेगा, कूडा घर के सामने तो अगर आपको कूडा घर नहीं पता है तो किसी से भी पूछ लेना, दिली नगर Bad Shit, Glaze Cotton Fabric की यहाँ पे मिल रही थी काफी अच्छी Bad Shit होती है, लेकिन आपको यह 250 रुपीस का थान खरीदना पड़ेगा दो Bad Shit का, आप इसे घर जाके अलग-अलग कटिंग कर सकते हो और आपकी दो Bad Shit बनके तयार हो जाती है तो काफी बड़ीया कलेक्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, सो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर लेना, कोई भी क्योरी हो मुझे कॉमेंट कर लेना, बाई